Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अलग अलग कौन कौन सा चार्जेस होता है जो कि WBSEDCL में लिया जाता है। इसको लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन भी है बहुत लोगों के बीच में कि ज़्यादा ले लिया, कम ले लिया, क्यों ले लिया, ठीक है। तो हर एक चार्ज के बारे में मैं अभी डिस्कस करने वाला हूँ एंड मेनली मैं तीन चार्जेस के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ, disconnection charge, reconnection charge and disconnection reconnection charge. तो ये कितना अमाउंट का होता है, कितना पैसा आपको पे करना पड़ता है एंड कब ये चार्ज जो है आपको पे करना पड़ता है, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा सो that आपका भी नॉलेज इसमें बना रहे एंड ये नॉलेज को स्प्रेड कर सके। तो let's start. तो सबसे पहले मैं बात करूंगा वो Disconnection Charge, ठीक है। तो Disconnection जैसे कि आप जान सकते हैं कि Disconnection का टाइम ये चार्ज को जो है पे करते हैं। तो ये चार्ज है फोर्टी रुपीज़। तो disconnection charge in WBSEDCL is forty rupees. इसको अगर आप पे करते हैं इसका आपको रसीद भी मिलता है कैश काउंटर से, ठीक है। तो ये चार्ज कब पे करना पड़ता है, देखिए सपोज़ आप एक क्वार्टर में रहते हैं, फॉर एग्जांपल जो केसेस मैक्सिमम आता है कि आप एक गवर्नमेंट क्वार्टर में रहते हैं, अब आपको ट्रांसफ़र हो गया या फिर आपको रिटायरमेंट आ गया तो क्वार्टर छोड़ना पड़ेगा। तो क्वार्टर छोड़ने से पहले जो है आपका इलेक्ट्रिक जो मीटर रहता है वो मीटर को जो है सरेंडर करना पड़ता है, ठीक है। तो फाइनल Disconnection जब आप करते हैं या सरेंडर करते हैं तो उस टाइम आप खुद से क्या है एक एप्लीकेशन देते हैं कि मेरा लाइन को डिस्कनेक्ट किया जाए। तो उस टाइम जो है आपसे ये चार्ज लिया जाता है। बहुत जगह पे हो सकता है कि नहीं भी ले, बट इन जनरल लिया ही जाता है। तो इसको कहते हैं Disconnection Charge. जो आपका लाइन काट रहा है उसके लिए जो है फोर्टी रुपीज़ फीस आपको पे करना पड़ता है, जिसका रसीद भी आपको जो है मिल जाता है। तो जनरली जब आप खुद से Disconnection करवा रहे हैं जनरली उस सिनेरियो में जो है इसको लिया जाता है Disconnection Charge. सेकंड है Reconnection Charge, ठीक है। तो Reconnection जैसे कि आप जान सकते हैं इसका नाम से ही कि जब आपका लाइन ऑलरेडी पहले से कटा हुआ है ड्यू टू सम रीज़न, आप पहले से काट के गए थे कि हम इतना साल तक नहीं रहेंगे भाई पत्ती मेरा काट दो, अब बाद में आके सपोज आप पाँच साल दस साल बाद रिटर्न आए, आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो फिर जब आप अप्लाई किया कि मेरा बत्ती को जो है रिकनेक्ट किया जाए, मैं फिर से उसी मीटर को यूज़ करने वाला हूँ, उसी कंज्यूमर आईडी को यूज़ करने वाला, एक्टिवेट करने वाला हूँ, तब जो है आपसे Reconnection Charge लिया जाता है एंड Reconnection Charge is आपका सिक्सटी रुपीज़। तो सिक्सटी रुपीज़ आपको पे करना पड़ता है as reconnection charge in this kind of scenarios where you can you want to reconnect electric power supply once again since it was previously disconnected. तो पहले से डिस्कनेक्ट किया हुआ था, फिर से रिकनेक्ट करना है, उसके लिए आपसे आपसे जो है ये चार्ज लिया जा सकता है and reconnection charge is sixty rupees in WBSEDCL। इसको पे करने पर आपको कैश काउंटर पे पे करने पर आपको जो है इसका रसीद मिलता है जिसपे साफ साफ लिखा हुआ रहता है sixty rupees for reconnection charge. And third हम लोग बात करेंगे DCRC, disconnection reconnection charge. अब बहुत लोग ये कहता है कि अरे मैंने बत्ती का bill payment ही नहीं किया था, मेरा बत्ती आके काट दिया, ठीक है, एंड फिर जब मैंने पेमेंट करने गया तब एक सौ रुपये फ़ाइन ले लिया एंड उसके बाद जो है बत्ती जोड़ा। तो एक सौ रुपये ये फ़ाइन होता क्या है?
तो देखिए, जब भी आप एक डिफ़ॉल्टर कंज्यूमर बन जाते हैं, मतलब आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल का जो पेमेंट का जो ड्यू डेट था वो आप फेल कर रहे हैं, ठीक है। जनरली तीन इंस्टॉलमेंट रहता है। अब जब भी एक इंस्टॉलमेंट फेल करते हैं एंड उसके बाद पंद्रह दिन बाद एक नोटिस मैसेज आपको जाता है एंड उसका पंद्रह दिन बाद जो है लाइन डिस्कनेक्ट का ऑर्डर निकल जाता है। तो मतलब इन बेसिक भाषा में बोले तो जिस डेट पे सपोज आप एक तारीख फर्स्ट अप्रैल में आपका ड्यू डेट था, आपने ड्यू डेट में पैसा नहीं दिया, तो आफ्टर थर्टी डेज, ठीक है, फिफ्टीन डेज बाद नोटिस इशू हो जाएगा, फिफ्टीन डेज बाद उसका Disconnection ऑर्डर में निकल जाएगा। तो आफ्टर थर्टी डेज मतलब थर्टी थर्टी तीस अप्रैल को आपका जो है बत्ती काटने का ऑर्डर निकल जाएगा एंड उसके बाद कभी भी जो है आके आपका लाइन डिस्कनेक्ट हो सकता है। तो अगर डिस्कनेक्ट हो गया उसके बाद आप पेमेंट करने जाता है एंड काफ़ी ज़्यादा केसेस में क्या होता है कि एक सौ रुपये देना पड़ता है। तो वो फाइन क्या होता है उसको कहते हैं हम लोग Disconnection Reconnection Charge. मतलब आप डिफ़ॉल्ट किए, इसका चक्कर में आपका जो है बत्ती काटना पड़ा, ठीक है, आदमी हम लोग का आदमी भेजना पड़ा, मैन पावर गया, वो जगह बत्ती डिस्कनेक्ट किया, फिर आप पेमेंट किए, फिर हमका आदमी भेजना पड़ेगा उसको रिकनेक्ट करने के लिए। तो आपके लिए ये जो मैं एक आदमी मतलब डिपार्टमेंट जो एक आदमी को भेज रहा है काटने के लिए, फिर से जोड़ने के लिए, तो इसके लिए एक एडिशनल चार्ज लिया जाता है, इसको कहता है Disconnection Reconnection Charge, ठीक है। तो इसको मेनली तभी लिया जाता है जब आपका जो है लाइन कट गया हो due to you know dues, outstanding dues, and आपको फिर से रिकनेक्ट जब करना, पेमेंट करना जाता है तो कैश काउंटर पे जो है ये पैसा आपको देना पड़ता है, या ऑनलाइन में भी ये शो होता है अगर ये बुक किया हुआ है आपका अगेंस्ट में, ठीक है। लेकिन ये हमेशा नहीं होता है, ये कभी-कभी हो सकता है कि आपको पेमेंट ना भी करना पड़े, but most of the time जो है Disconnection Reconnection Charge आपको पे करना पड़ता है once you have failed to pay your outstanding dues in time and line has been disconnected, ठीक है। तो ये सब सिनेरियो में आप देख सकते हैं कि जितना भी चार्जेस लिया जा रहा है, चाहे वो Disconnection का चार्ज हो, रिकनेक्शन चार्ज हो, या फिर Disconnection Reconnection का चार्ज हो, ये सब चार्जेस तभी लिया जाता है जब आपका एंड से कुछ रिक्वेस्ट आता है या कुछ सिचुएशन आता है, ठीक है। तो खुद से जाके कोई आपका बत्ती जानबूझकर नहीं काटता है, या तब पेमेंट फेल किए हैं तभी आपका बत्ती काट रहा है, ड्यू डेट के अंदर पैसा नहीं दिए हैं, या फिर आप खुद से रिक्वेस्ट किए हैं कि मेरा भाई बत्ती काट दीजिए, मैं अभी नहीं रहने वाला हूँ इतना साल के लिए, तब आपका जो है बत्ती काट रहा है। तो जब कंज्यूमर का एंड से जब ये इस तरीके का सिचुएशन या डिमांड आता है तभी जो है इस तरीके का काम करने पर उसका एक चार्ज लिया जाता है। बट इन जनरल जैसे कि सपोज आप घर में बैठे हुए हैं, आसपास सबका लाइन है, आप ही का लाइन नहीं है, कुछ कारण से पोल से आपका लाइन मीटर तक लाइन नहीं आ रहा, पावर नहीं आ रहा है, तो आप जो है डॉकेट रेस करेंगे, कंप्लेंट रेस करेंगे, ठीक है। तो उस टाइम जो आपका घर में मेंटेनेंस करने के लिए आएगा उसके लिए ऑफिशियली आपको कोई भी पैसा नहीं देना है। मेंटेनेंस जितना भी काम होता है WBSEDCL के अंदर में सब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसके लिए कंज्यूमर से कोई पैसा नहीं लिया जाता है। एंड अगर आपको पैसा नहीं देना है, मतलब ऐसे तो देना नहीं है, आप ये मान के चले कि जब भी डिपार्टमेंट आपसे पैसा लेता है उसका एक प्रॉपर रसीद आपको देता है। अगर रसीद आपको नहीं मिल रहा है इसका मतलब वो पैसा डिपार्टमेंट आपसे नहीं ले रहा है। तो ये ध्यान रखेगा कि मेंटेनेंस का काम के लिए कभी भी डीसीएल आपसे पैसा नहीं लेता है, ठीक है। लेकिन अगर इस तरीके का सिचुएशंस रहता है, Disconnection, रिकनेक्शन, या फिर आप पैसा पेमेंट नहीं किए तो बत्ती काटा गया था फिर से जोड़ना है, तो उस टाइम में जो है अलग अलग चार्जेस लिया जाता है जिसका पेमेंट करने पे आपको प्रॉपर रसीद मिलता है। सो फ्रेंड्स, होपफुली अभी जो है आपका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है कि कब कब कितना कितना चार्जेस आपको पे करना पड़ता है एंड क्यों पे करना पड़ता है, ठीक है। तो इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव और भी अगर कुछ टॉपिक्स पे आपको वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बोल सकते हैं। So if you guys learn something new, अगर कुछ नया जानने मिला, कुछ नया सीखने मिला, तो लाइक बटन को हिट कीजिए, मुझे मोटिवेट कीजिए। देखिए नीचे में एक सब्सक्राइब बटन है, उसको हिट कीजिए, उसका बगल में बेल नोटिफिकेशन को भी क्लिक कीजिए एंड इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को एंजॉय करते रहिए। सो, मेरा एक PLAYLIST है WBSEDCL, जिसमें जो है इसी तरीके का अलग अलग टॉपिक्स पे वीडियो बना हुआ है, specially dedicated to WBSEDCL like billing, disconnection, new connection etcetera. तो उस PLAYLIST को चेकआउट कर सकते हो, उसका Link जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, नवे आई बटन में भी आ रहा होगा। तो see you guys soon in my next video, till then guys please take care of yourself, stay safe, stay healthy, जय हिंद।